चार राज्यों में मानसून की बरसात में आई कमी की वजह से धान की खेती बुरी तरह प्रभावित हुई है। गेहूं की बात तो आप कर चुके, अब आ जाइए धान पर, दूसरी मुख्य फसल पे। वहां क्या हो रहा है? वहां हुआ यह कि 4 अगस्त तक देश भर में धान का रकबा पिछले साल के मुकाबले 40 लाख हेक्टेयर पिछड़ गया है। पिछले बार अब तक अगर आप देखें 4 अगस्त तक करीब करीब 314 लाख हेक्टेयर में खेती हो चुकी थी, जो अभी केवल 274 लाख हेक्टेयर ही पहुंची है। सामान्य तौर पर उम्मीद यह है कि पूरे साल में 397 लाख हेक्टेयर की खेती होती है। सरकार ने इस बार लक्ष्य जरूर उसका बड़ा रखा था, 413 लाख हेक्टेयर के आसपास रखा था। सर, अब गेहूं पे तो हमने सुन लिया स्पेशल रिपोर्ट में कि अगर आयात हट भी जाएगा तो बहुत महंगाई से असर पड़ने वाला है नहीं। चावल की स्थिति, चावल तो हम 150 देशों में निर्यात करते हैं, वहाँ क्या निर्यात पे जैसे अंकुश दिख सकते हैं?
गेहूं की समस्या पर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं और गेहूं में प्रॉब्लम सबसे बड़ी है कि अगर आप इंपोर्ट ड्यूटी हटा भी देंगे, इंपोर्ट ड्यूटी कम भी कर देंगे, तब भी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गेहूं की कीमतें पहले से ही चढ़ी हुई हैं यूक्रेन के रूस यूक्रेन युद्ध के कारण। तो भारतीय बाजार में गेहूं की महंगाई इंपोर्ट कम होने से भी शायद कम नहीं होगी। इस बात के संकेत हमें बाजार से भी मिल रहे हैं और जो सरकारी हलकों में से करीब से देखने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें भी मिल रहे हैं। चावल की समस्या और ज़्यादा गहरी है। पैडी के, के उत्पादन में आठ से दस परसेंट की कमी आने की संभावना है। इस साल हम पिछले साल के बराबर भी पैडी के बुआई के करीब नहीं पहुंच रहे हैं, जो अभी की स्थिति है। मानसून सीजन के दौरान अगर अभी हम देखें तो उत्तर प्रदेश में करीब बयालीस परसेंट का लॉस हमें दिखा, दिखाई दे रहा है, है। बिहार में करीब करीब चौंतीस परसेंट के आसपास का का लॉस लॉस दिख रहा है हमको। पश्चिम बंगाल में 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 काफ़ी गिरावट दिख रही। धान की खेती का आंकड़ा आपके सामने है। राज धान की खेती में पश्चिम बंगाल में, झारखंड में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में और ख़ासतौर से सबसे ज़्यादा कमी झारखंड में हमें दिखाई दी। छत्तीसगढ़ जो सबसे बड़ा धान उत्पादक राज्य है, जहाँ से सबसे ज़्यादा धान आता है, वहाँ ज़्यादा कमी दिखाई दे रही। और ये 2021 का है, सरकार के का जो लक्ष्य था तो वो इससे इससे और काफ़ी ज़्यादा था, 413 लाख हेक्टेयर के आसपास का लक्ष्य था। अब ये दोनों चीज़ें गेहूँ और चावल मिलकर, जो बात रिजर्व बैंक गवर्नर ने अपने आ, अपनी पॉलिसी में कही थी कि वो मानसून के के बीच करीब से ध्यान रख रहे हैं, चीज़ों को देखने की कोशिश कर रहे हैं भारतीय फसलों पर, वो दिखा रहा है कि हमें दोनों महत्वपूर्ण अनाज फसलों की कीमतों पर गहरा और बढ़ता हुआ दबाव आने समय में आने वाले समय में दिखाई देगा। सरकार अगर इसका एक्सपोर्ट नहीं भी रोकती है आ, पैडी का, क्योंकि पैडी ज़्यादा बड़ी फसल है और पैडी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत भी होती है, एक्सपोर्ट इसका नहीं भी रोकती है, लेकिन फिर भी सरकार को कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर करना होगा जिससे कि चावल के की आपूर्ति भारतीय बाजार में सुरक्षित रहे। तो अब गेहूं की चुनौती के बाद खरीफ की फसल चावल की चुनौती लेकर आई और पॉलिसी मेकिंग सर्कल्स में सरकार के के भीतर, चाहे वो खाद्य मंत्रालय हो, कृषि मंत्रालय, खासी गहमा गहमी है शुभम कि इस परिस्थिति में क्या किया जाए। यहाँ कुछ नीतिगत फैसले आने वाले समय में शायद हमें नजर आएंगे जिन पर हमारी निगाह रहेगी।
सर, मानसून को लेकर भी बड़ी इस बार दिक्कत रही, इम्बैलेंस रहा। आईएमडी की तरफ से जो भी अनुमान लगाए गए थे वो भी बहुत हद तक सही बैठते नहीं दिखे, ऐसा क्यों?
अगर आप ओवरऑल मानसून का स्वभाव देखें, और यहाँ हम लोग मनी सेंट्रल में जो मानसून पर हमने चर्चा शुरू की थी और हम हर सप्ताह आपको मानसून का अपडेट देते, तभी हमने कहा था कि मानसून का स्वभाव और मानसून की परिस्थिति भारत में बदल रही है। मानसून को आपको राष्ट्रीय स्तर पर सामान्य मानसून की जो बड़ी हेडलाइन है उससे बाहर निकल कर देखना पड़ेगा। मानसून मौसम विभाग के हिसाब से आज भी सामान्य है, बल्कि सामान्य से बेहतर बेहतर है, लेकिन जब आप भीतर जाएं तो भारत की सबसे बड़ी दो मुख्य फसलें दाल, दलहन और और धान, दोनों के जो के जो उत्पादन वाले हिस्से हैं उनमें बुरी तरह असर पड़ रहा है और बाकी जिन हिस्सों से दाल आती है वहाँ बाढ़ की परिस्थिति आई। मौसम विभाग के अधिकारी ने आज ये कहा भी है कि मानसून की भविष्यवाणी करना अब कठिन होता जा रहा है क्योंकि इन ग्लोबल वार्मिंग है, क्लाइमेट चेंज के कारण हम मानसून को करीब से समझ नहीं पा रहे हैं। और यहाँ से हमें इस साल से मानसून, खेती, सरकार के नीति निर्मा निर्माताओं के लिए अगर उनके पास वक्त है तो बड़ी नसीहत मिलती है कि भारत में मानसून की भविष्यवाणी को अब पूरी तरह माइक्रो लेवल पर लाना होगा और आ, मौसम विभाग को और बाकी एजेंसियों को दरअसल राष्ट्रीय स्तर पर मानसून सामान्य होने की भविष्यवाणी से कुछ नहीं होने वाला। ये तो लगभग वैसा ही जैसे कि पूरे भारत की औसत विकास दर कितनी है, जीडीपी की, की ग्रोथ कितनी, उन्हें ये बेहतर ढंग से लोगों को बताना होगा होगा कि आ, उनके एरिया में मानसून की संभावना और बारिश की संभावना क्या है। हमने इसी साल भारत के एक हिस्से में खड़ी फसलों पर बाढ़ का पानी बहते देखा देखा और दूसरे हिस्से में पानी ना होने के कारण समय पर बुआई नहीं देखी, और ये दोनों चीज़ों का नुकसान कुछ हद तक सीमित किया जा सकता था अगर सही ढंग से माइक्रो लेवल पर मानसून की भविष्यवाणी की जा सकती है और हम बता सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में या या गुजरात में, में बारिश की स्थिति क्या रहने वाली। तकनीक हम उपलब्ध है, सैटेलाइट तकनीक के आधार पर बहुत अच्छी मानसून की प्रेडिक्टिव टेक्नोलॉजीज अवेलेबल है, उनके आधार पर हमें लगता है कि हमें इस भविष्यवाणी के पूरे क्रम को ठीक करना ज़रूरी है। अब ऐसी सिचुएशन में जबकि हम आ, सीधा असर महंगाई पर मानसून की कमजोरी या विफलता का देखते हैं।